नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और एकदम से तैयारी करते होंगे। तो बहुत सारे बच्चों के कमेंट आ रहे थे सर कि आप ऑर्गेनिक के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी बताओ, फिजिकल के भी बताओ। तो मैंने सबसे पहले ये डिसाइड किया कि मैं आज ऑर्गेनिक का बताऊंगा, उसके बाद दूसरा जो वीडियो डालूंगा वो फिजिकल का भी डालूंगा, जिसमें से पाँच सालों के अंदर जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आ रहे हैं वो है आपको याद करना, और उन्हीं से क्वेश्चन पढ़ते हैं, उन्हीं से पेपर बनता है। तो ये जो पेपर पैटर्न है ये सभी यूनिवर्सिटी के लिए है, ऐसा मत समझना कि भाई हमारी यूनिवर्सिटी में काम आएगा या नहीं आएगा। फिर दूसरी बात ये होती है कि सर इन क्वेश्चनों के सवाल तो आपने बता दिए, लेकिन जवाब जवाब बोले तो इनका आंसर कहाँ मिलेगा? तो आंसर का भी बताऊंगा, और कैसे लिखना है, कितना याद करना है, सारी की सारी बातें आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे, ठीक है। समझ में आ गई होगी मेरी बात। और अभी तक आपने हमारे चैनल पे विजिट किया है, ठीक है, तो आप लोग सब्सक्राइब तभी करना जब आपको ये वीडियो अच्छा लगे, और लाइक तभी करना जब आपको एकदम से अच्छा लगे, तभी लाइक करना, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस नए लेक्चर की, और आपका जो लेक्चर है वो ज़बरदस्त होने वाला है आज का। तो चलिए दोस्तों, अब आपके स्क्रीन के सामने एक पेपर नज़र आ रहा है जिसका नाम है Organic chemistry का, और ये एमजीसी यूनिवर्सिटी का है, जो ओल्ड पेपर है और सौ मार्क्स का होता था उस टाइम, अब तो सेवेंटी फाइव का हो गया है, तीन घंटे का है। और सबसे पहले मैं बात करूंगा यूनिट नंबर वन की, जिसमें इम्पोर्टेंट टू इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। अंत तक देखना, अगर बीच में ऐसे देख के दो मिनट के चले ही जाए तो नुकसान हो जाएगा। मैं पहले बोल रहा हूँ कि लास्ट तक देखना है, ठीक है। कोई कुछ नहीं है, दस मिनट में कुछ नहीं जाता, लेकिन आप सीख के जाओगे यहाँ पे कुछ न कुछ, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जो क्वेश्चन बता रहा हूँ वो उसको नोट करते जाना और पेन कॉपी लिख के एकदम से तैयार रखना अपनी। तो यूनिट नंबर वन जिसमें पर्सन ने यह पूछा है कि आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है, और किसको करना है एक्सप्लेन? एरोमेटिसिटी, एरोमेटिकता, हक्कल रूल वाली है ना, aromaticity of benzoid and non benzoid compound. अब ये पूछा है, इसका आंसर इस, इसी तरीके से समझो। कई बच्चे क्या करते हैं, क्वेश्चन को नहीं समझ पाते हैं कि मैं लिखूं तो कैसे लिखूं। तो अब देखो स्क्रीन के सामने एकदम से बढ़िया तरीके से बताया गया है कि भाई आपको एक्सप्लेन करना है, एक्सप्लेन का मतलब व्याख्या करना है आपको एरोमेटिसिटी। अब सर मेरे पास तो एरोमेटिसिटी का कुछ भी मटेरियल नहीं है तो मैं कैसे करूँगा? तो भाई इसका सॉल्यूशन है मेरे पास, और नंबर आपको पता ही है, नहीं पता तो मैं बता देता हूँ। ये नंबर है नब्बे सत्तावन सत्तर पंद्रह पैंतालीस। तो ये सभी यूनिवर्सिटी के नोट्स हैं हमारे पास। तो अगर आप लोग चाहते हैं हिंदी और इंग्लिश मिक्स नोट्स, तो मेरे को इन नंबर पर व्हाट्सएप पर अपना सिलेबस भेजें। सबसे पहले अपना डेमो चेक करें और उसके बाद में प्राइस लिस्ट चेक करें। अगर आप एलिजिबल होते हैं तो आपको डिस्काउंट भी मिल जाता है हमारे नोट्स पे। तो ये तो बात हमारे नोट्स की थी, ठीक है।
आई बात समझ में? तो अब अब हम नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं और वो आपको मैं बताता हूँ। इसका तो आंसर आप समझ गए होंगे कि क्या क्या करना है। इसमें आपको थोड़ा सा एरोमेटिसिटी के बारे में बताना है, बेंजोइड और नॉन बेंजोइड के बारे में बताना है और इसके साथ में एग्जाम्पल बता देना है। बस ये तो बात हो गई हमारे पहले क्वेश्चन की। नंबर चार या पाँच का जितने का भी आता है आपका अलग अलग हो सकता है। तो ये आपका यहाँ पे दो या तो इसको आप बोलोगे सर क्या इस ये इम्पोर्टेंट है, तो भाई साहब ये पूरा का पूरा इम्पोर्टेंट है। ये इतनी जो दे रखा ना ये वाला पूरा का पूरा, इस क्वेश्चन को आप प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ कि इसको अच्छे तरीके से ज्ञात करिए और सौ परसेंट आने की संभावना है और आपका नंबर बनेंगे यूनिट फेस्ट का। ये नॉन बेंजोइड और एरोमेटिसिटी रिलेटेड जो क्वेश्चन है इनको अच्छी तरीके से पढ़ लीजिए आप। ओके, तो ये अच्छी तरीके से करना आपको कवर। अब मैं बात करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की, वो क्या बोलता है कि भाई डिस्कस करना है आपको स्टीरियो केमिस्ट्री पे, मतलब कि भाई स्टीरियो केमिस्ट्री क्या है अपनी, ठीक है, और वो किस मॉलिक्यूल के लिए स्टीरियो केमिस्ट्री बतानी है आपको। तो आपको नजर आ रहा होगा स्टीरियो केमिस्ट्री जो हमारा नाइट्रोजन हो गया, सल्फर हो गया, फास्फोरस हो गया, इनके बारे में तो आपको स्टीरियो केमिस्ट्री इनकी बतानी है, साथ साथ में इनके थोड़े से एग्जाम्पल भी आपको बताने हैं। तो ये बस आराम से क्वेश्चन हो जाएगा। तो भाई देखो आपको समझना पड़ता है क्वेश्चन को, समझ में आएगा तभी जब आप क्वेश्चन को अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर पाओगे कि मैं किस तरह से क्या करना है मेरे को। तो बताओ ये समझ में आ गई बात, चलो ठीक है आ गई होगी। अब अगला देखो, अब ये बोल रहा है कि आपको परिभाषित करना है कि इसको स्टीरियो आइसोमेरिज्म को, ठीक है। पहले सबसे पहले क्या लिखोगे, स्टीरियो आइसोमेरिज्म हेडिंग लगा देना, उसके बाद में इसकी प्यारी सी डिटेल से स्टीरियो आइसोमेरिज्म को बता देना कि भाई ये स्टीरियो होता है ऐसा, इसमें इतने प्रकार होते हैं, एनएंसोमर होते हैं, डाइस्टीरियो, सारा का सारा बता देना। उसके बाद में पूछा कि एनएंसोमर को एक्सप्लेन करना है, डाई स्टीरियो आइसोमेरिज्म, इन दोनों को तो आपको बताना ही बताना है, लेकिन इनके साथ में एग्जाम्पल के साथ में बताना है इनको। प्यारे बच्चे समझ में आया है ना? तो भाई अभी तक आपने अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, जो कि मैं अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फिजिकल का बताऊं, स्पेक्ट्रोस्कोपी का बताऊं या एनालिटिकल का बताएं या और सब्जेक्ट का बताएं, तो आप लोगों को सबसे पहले मिल जाए। बस इतना ही है और कुछ नहीं है यार। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वो है एक्सप्लेन द ऑप्टिकल एक्टिविटी. भाई अब दो तीन क्वेश्चन की बात करते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ये वाला इंपॉर्टेंट है। अब हम स्टीरियो से यूनिट फेस्ट से ये क्वेश्चन आ रहा है कि explain the optical activity in the absence, कि भाई यहाँ पे जो ऑप्टिकल एक्टिविटी है वो है एब्सेंस यानी एब्सेंट है of chiral carbon with suitable example. तो यहाँ पे कायरल कार्बन है उसको भी एक्सप्लेन करना है, साथ साथ में ऑप्टिकल एक्टिविटी और उसके साथ में एग्जाम्पल सहित बताना है। तो ये तीनों चारों क्वेश्चन है ना, ये पूरे के पूरे एग्जाम में आएंगे। अगर नहीं आए तो इस कृष्णा चैनल को आप, Chemistry Wala krishana चैनल को अनसब्सक्राइब कर देना, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन प्लीज़ मेरी बात मान लेना कि इन क्वेश्चनों को आप अच्छी तरीके से नोट कर लेना और अच्छी तरीके से याद कर लेना, क्योंकि आप कन्फ्यूज हो जाते हो यार। आपकी एग्जाम पास में आती है कि मैं कैसा कौन सा पढ़ूँ, क्या करूँ, मेरे को समझ में नहीं आ रहा है। तो मैं क्या यही की बात कहूँगा, इन क्वेश्चनों को पढ़ लेना। अब जो इम्पोर्टेंट है हमारा मोस्ट इम्पोर्टेंट वो है define the catenane and rotaxane. सौ परसेंट आएंगे ये सारे के सारे, ये तो मैं बता रही हूँ, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो भाई इनको अच्छी तरीके से याद कर लेना आप लोग, ठीक है। कैटेनिन और रोटेक्सिनिन, बोलो समझ में आ गई ना बात मेरी। तो चलिए ये तो हमारी यूनिट फेस्ट में क्या क्या पढ़ना है वो मैंने बता दिया। अब आप बोलोगे सर ये यूनिट फेस्ट से तो थोड़ी काम चलेगा हमारा, तो थोड़ा और भी नंबर बढ़ाना है मेरे को। तो भाई मैं बढ़ा दूंगा आपको नंबर, कैसे टेंशन कर रहे हो यार। तो यूनिट सेकंड में आ गए हम लोग, ठीक है। यूनिट सेकंड के अंदर देखो क्या करना आपको, ठीक है। तो आपको यहाँ पे डिस्कस करना है कौन से मेथड के लिए, तो the method of determining mechanism of hard and soft acid, H A S B, है ना। Hard and soft acid bases के बारे में आपको डिटरमाइनिंग मेथड है। तो भाई साहब इनको एक्सप्लेन करना होता है, इनकी मैकेनिज्म बतानी होती है। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, सौ परसेंट आने की संभावना है, पूरी की पूरी सौ परसेंट आएंगे। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ इन क्वेश्चन को नोट कर लेना और अच्छी तरीके से याद। अब आता है मज़ेदार जो आपके नंबर बनाने वाला है सवाल, वो आपको ये नज़र आ रहा होगा। और देखो प्यारे बच्चे, अब आपको इनको अच्छी तरीके से याद कर लेना है। Christian Helmelt principle, most Christian Helmelt principle, उसके बाद में सब्स्टिट्यूशन एंड रिएक्शन कांस्टेंट, उसके बाद में टफ्ट इक्वेशन। तो ये पूरे की पूरे इंपॉर्टेंट है साहब। और ये इतने में से आपको पता है कितने नंबर मिल जाएंगे, पच्चीस या आपका बीस नंबर तो यहाँ पे कोई नहीं छोड़ने वाला। अच्छी तरीके से ज्ञात कर लेना इसको, क्योंकि एक्सप्लेन करना है तो थोड़ा बड़ा ही लिखना होगा ना, ठीक है, ये बात है जी। अब थोड़ा सा आगे और हम बढ़ते हैं और आगे बढ़ने पे हमें और चीज़ देखनी होगी। तो भाई क्या पूछा है, डिस्कस the following. तो ट्रांजिशन स्टेट क्या होती है और इंटरमीडिएट क्या होती है, उनके बारे में बताना। तो इंपॉर्टेंट है सेकंड यूनिट का ये, ठीक है। चलो जी, अब अगला आता है आपका very important question, very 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 भाई वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो देख सकते हैं आप लोग क्या है, classical and non classical carbocations क्या होते हैं, उनके बारे में पूछा है। उसके बाद में application of NMR spectroscopy in the detection of carbocation, कि भाई हम डिटेक्ट कैसे करते हैं इन कार्बोकेटाइन को, उनको एनएमआर स्पेक्ट्रोस्कोपी हम द्वारा डिटेक्ट कैसे करते हैं वो आपको बताना है, इनके अनुप्रयोग बताना है।
ओके, आई बात समझ में। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि फिनोम, फिनोमियम क्या है, फिनोमियम, फिनोनियम आयन्स नार, नार्बोनिल्स, कार्बोनिल्स होना चाहिए, नार्बोनिल है क्या, ये क्या है, नार्बोनिल्स, कार्बोनिल्स होना चाहिए, नार्बोनिल्स कौन सा हो गया। सिस्टम एंड रीजियो सेलेक्टिविटी, तो फिनोमिन इन मॉलिक्यूल के लिए जो है हमारा कंपाउंड, इनके लिए आपको रीजियो सेलेक्टिविटी बतानी है, ठीक है। तो ये जो इम्पोर्टेंट है, ऊपर वाला बी पार्ट है और ए पार्ट, ये इम्पोर्टेंट है। अब यूनिट थर्ड की हम बात करते हैं, तो यूनिट थर्ड के में क्या पूछा है वो देख लो जी। तो यहाँ पे पूछा describe the bimolecular mechanism S E one, E one और एस ई टू। तो ये इंपॉर्टेंट है आपका, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हर बार पूछते हैं, हर यूनिवर्सिटी में आता है ये क्वेश्चन। और कंपेयर करना है S N one, S N two और एस एन ई, कि भाई एस एन टू क्या है, एस ई टू क्या है, ठीक है। अब यानी सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफाइल है और एक सब्स्टिट्यूशन इलेक्ट्रोफाइल है, इनको कॉम्प्रोमाइज करना है, एकदम से बता देना, कोई मतलब दिक्कत नहीं है इसको। Write short notes on the following: quantitative treatment of reactivity of electrophile, S R mechanism, von Reissel rearrangement, Gattermann को। तो तीनों के तीनों इंपॉर्टेंट है, तीनों के तीनों सौ परसेंट आएंगे। अरे इन सब के मेरे पास आंसर है, मिक्स अप नोट्स हैं हमारे पास, ऐसा नहीं है। आप कहीं पर भी देख लो, अगर आप हिंदी मीडियम से तो आपको प्रॉब्लम होती है होगी कि भाई इंग्लिश में मेरे को तो याद ही नहीं होता है। मेरे साथ भी ऐसा हुआ था, आपके साथ नहीं मेरे भी साथ हुआ था, टेंशन मत करो, आपका ही भाई हूँ मैं। चलो अब देखो यूनिट फोर्थ की हम बात करेंगे, discuss the addition reactions of Grignard agent reagent it is application, कि भाई ग्रिग्नार्ड जो है डिस्क उसके बारे में बताना और उसके क्या है उनके बाद पूरी डिटेल टू डिटेल बता देना है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इसके बाद में describe the mechanism of Perkin and Stobbe reaction with application, why सा वेरी इंपॉर्टेंट। इसको तो यार प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज़ कर लो ना यार, इसको याद कर लो ना, कर लो यार, कर लो, कर लोगे, मेरे को पता है आपको कर लोगे। अब आगे देखो, describe the following hydrolysis and ammonolysis of ester क्या होते हैं, hydrogenation and double and triple bond क्या होते हैं, orientation reactivity, cyclopropane ring, export. तो ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट टू इंपॉर्टेंट, ये इतने क्वेश्चन आपके पूरे पूरे इंपॉर्टेंट है इस फोर्थ यूनिट से। तो भाई इन क्वेश्चनों को अच्छी तरीके से नोट कर लो, इनको पढ़ लो यार आप लोग अच्छी तरीके से। तो ये सेमेस्टर फर्स्ट और सेकंड दोनों के हैं, क्योंकि हमारा जो है यहाँ पे ईयरली वाइज एग्जाम होता है, तो पूरा सिलेबस का ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ मैं। आप मत सोचना कि ये सेमेस्टर फर्स्ट के लिए है या सेकंड के लिए। तो यूनिट फोर्थ की बात करते हैं, इंपॉर्टेंट सी। तो देखो बड़ा ज़बरदस्त है, टू राइट शॉर्ट नोट बताना इसके, ठीक है। टू प्लस टू एडिशन के टोन के टिन्स फाइव फाइव sigmatropic rearrangement क्या होता है, फ्लोक्सियन टोटोमेरिज्म सिलेक्ट किलोट्रोपिक रिएजेंट। तो इम्पोर्टेंट आ चुके हैं आपकी फाइव यूनिट के, तो सौ परसेंट आपकी एग्जाम में आने की संभावना है। ये आपका पेरिसाइकिल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। अब अगला जो है हमारा वो देख लीजिए, अगला क्या पूछा है, explain the molecular orbital symmetry of pericycle reactions of with suitable. Important, very very important question है, वेरी वेरी। तो इनको अच्छी तरीके से याद कर लेना आप लोग, लिख लो आप लोग अपनी कॉपी के अंदर, ठीक है। ओके चलो अब आगे, अब आता आपका very most to explain the F M O and P M O approach, mechanism and orientation of pyrolysis elimination. Important भाई साहब, गजब की है ये, गजब F M O and P M O approach. तो इन क्वेश्चनों को अच्छी तरीके से याद कर लेना, बड़ी इंपॉर्टेंट है ये आपके एग्जाम में। तो ये तो हमारी Organic chemistry में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं इनके बारे में हमने चर्चा की और देख ले सकते हैं कि आप लोगों को कितना यहाँ पे सीखने को मिला है। और अब ल-, आप लोगों को यही है कि सर आपने क्वेश्चन तो बता दिए, लेकिन हमारे पास तो मटेरियल नहीं है, तो हम कैसे पढ़ेंगे। तो मटेरियल है आपको, आप मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, नंबर आपको पता ही होगा, नहीं पता तो एक बार फिर से अगेन बता देता हूँ मैं, नब्बे सत्तावन सत्तर पंद्रह पैंतालीस, ये मेरे व्हाट्सअप नंबर है, कॉल करो। जो भी डाउट्स हैं एमएससी से रिलेटेड, हमें कैसे पढ़ना है, कितना पढ़ूँ, मेरी एग्ज़ाम पास में है, जो भी क्यूरी है तो आप मेरे को इन नंबर पे मैसेज करो, कॉल करो, तो आपको बेझिझक आपका जवाब दिया जाएगा, ठीक है। कोई भी डाउट कर ले, जो भी है आपको मेरे को इन पे कॉल कर सकते हो, ठीक है जी। तो बस यही बात आप लोगों के साथ शेयर करना था। तो आज का ये लेक्चर आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर दें, अगर नहीं लगा तो यार डिसलाइक वाला बटन भी ज़रूर दबा दें, ठीक है। आशा करता हूँ आपको अच्छा ही लगा होगा, क्योंकि मैं आपका यहाँ पे जो बताया है ये आपकी नंबर बढ़ा के ही देगा, आपको घटा के नहीं देगा। यहाँ पे पक्का सौ परसेंट आने वाली संभावना क्वेश्चन है, वही हम शेयर करते हैं। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो आगे जो रिलेटेड चाहते हैं कि भाई अगला है वो भी आप कमेंट करके बताएं, और कहाँ कहाँ से हैं, कब आपके एग्जाम, वो भी मेरे को बताएं। Thank you so much.